BREAKING NEWS स्कूल शिक्षा विभाग व्यायाम शिक्षकों की भर्ती शुरू, सीएम शिवराज का बड़ा फैसला। मप्र के स्कूलों में व्यायाम शिक्षकों की भर्ती शुरू, खेल शिक्षक नहीं व्यायाम शिक्षक की नियुक्ति। एमपी टीचर रिक्रूटमेंट जल्द होगी नियुक्ति, प्रक्रिया शुरू, स्कूल शिक्षा विभाग ने दिया स्पष्टीकरण। मध्य प्रदेश में फिर से शिक्षक भर्ती प्रक्रिया एमपी टीचर रिक्रूटमेंट शुरू की गई है। स्कूल शिक्षा विभाग स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट द्वारा इसकी जानकारी दी गई है। दरअसल मध्य प्रदेश में संचालित शासकीय स्कूल में व्यायाम शिक्षकों एक्सरसाइज टीचर्स की भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी गई। हालांकि आवेदन आमंत्रित करने की प्रक्रिया कब से शुरू की इसके लिए नवीन जानकारी प्रेषित नहीं की गई है। स्कूल शिक्षा विभाग की माने तो स्कूलों में व्यायाम शिक्षकों के रिक्त पदों को भरा जाना है और इसके लिए कार्यवाही प्रक्रिया में है। एमपी में जल्द शासकीय स्कूल में व्यायाम शिक्षकों की भर्ती की जाएगी। बता दें कि इससे पहले एक समाचार सामने आई थी जिसमें कहा गया था कि कई विषयों के शिक्षकों को पाँच दिन की ट्रेनिंग देकर स्पोर्ट्स टीचर नियुक्त किए जाएंगे। हालांकि स्कूल शिक्षा विभाग ने ऐसी किसी भी खबर से सख्त इनकार किया है। स्कूल शिक्षा विभाग और स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने स्पष्ट किया है कि शासकीय स्कूल में खेल शिक्षकों की नियुक्ति नहीं होगी। दरअसल शासकीय स्कूल में खेल शिक्षक जैसे कोई पद नहीं है। इन स्कूलों में व्यायाम शिक्षक होते हैं। यह व्यायाम शिक्षक ही छात्रों को विभिन्न प्रकार के खेलों से परिचित कराने का काम करते हैं और इसी के लिए स्कूल के रिक्त पदों पर प्रक्रिया पूरी की जानी है। स्कूल शिक्षा विभाग का कहना है कि शिक्षकों को स्कूलों में विभिन्न कामों का प्रभार दिया जाता है और स्कूलों द्वारा प्रभारी अध्यापन कार्य के साथ दिए जाते हैं। व्यायाम शिक्षकों के पद का प्रभार भी अध्यापन के साथ दिया जा रहा है। रिक्त पदों पर भर्ती की प्रक्रिया तक स्थिति ऐसी ही रहेगी। शिक्षण के साथ शिक्षकों को व्यायाम शिक्षकों के पद का प्रभार दिया जाएगा। हालांकि व्यायाम शिक्षकों की भर्ती होने के बाद उन्हें पदमुक्त किया जाएगा और व्यायाम शिक्षक के छात्रों को खेलों से परिचित करेंगे। विभाग की माने तो एमपी में शासकीय स्कूल के लिए व्यायाम शिक्षकों के रिक्त पद भरे जाएंगे और शासकीय स्कूल में एक शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी। इसके लिए कार्यवाही प्रक्रिया के अधीन कर दी गई है और जल्द ही इसके लिए आवेदन की घोषणा की जाएगी। मध्य प्रदेश में संचालित सरकारी स्कूलों में व्यायाम शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। हालांकि यह स्पष्ट नहीं किया गया कि आवेदन आमंत्रित करने की प्रक्रिया कब से शुरू होगी, लेकिन इतना जरूर बताया कि शालाओं में व्यायाम शिक्षकों के रिक्त पदों को भरे जाने हेतु कार्यवाही प्रक्रियाधीन है। मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग की ओर से उस समाचार को त्रुटिपूर्ण बताया गया जिसमें कहा गया था कि हिंदी, गणित, विज्ञान के शिक्षकों को पाँच दिन की ट्रेनिंग देकर स्पोर्ट्स टीचर बनाएंगे। MP school education department में स्पष्ट किया कि उनके द्वारा संचालित स्कूलों में खेल शिक्षक की नियुक्ति नहीं होती। खेल शिक्षक के लिए कोई पद ही नहीं है। इन स्कूलों में व्यायाम शिक्षक होते हैं जो विद्यार्थियों को विभिन्न प्रकार के खेलों से परिचित कराने का काम करते हैं।
स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा स्पष्ट किया गया कि शिक्षकों को शाला के विभिन्न कामों का प्रभार दिया जाता रहा है, लेकिन सभी प्रकार के प्रभार अध्यापन कार्य के साथ दिए जाते हैं। व्यायाम शिक्षकों के पद का प्रभार भी अध्यापन कार्य के साथ दिया जा रहा है। यह व्यवस्था केवल तब तक है जब तक कि व्यायाम शिक्षकों की भर्ती नहीं हो जाती। स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा बताया गया कि शालाओं में व्यायाम शिक्षकों के रिक्त पदों को भरे जाने हेतु कार्यवाही प्रक्रियाधीन है।